नमस्कार दोस्तों, RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मैं सुमेर आपके सामने लेकर उपस्थित हूँ BSTC exam 2019 के क्वेश्चन पेपर में इंग्लिश के जो जो क्वेश्चन आए थे उन सब का सॉल्यूशन। सर्वप्रथम क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हुए क्वेश्चन को कैसे करना है, कैसे उसको सॉल्व करने का क्या तरीका होता है, क्या मेथड होता है, इसके बारे में डिस्कस करते हुए अपन आगे बढ़ेंगे। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर। Read the passage carefully and answer the following questions. देखिए दोस्तों, जब भी आपके सामने पैसेज का क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले अपने को उस पैसेज को ध्यानपूर्वक समझने की कोशिश करनी है। जो जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स उसके अंदर आए हैं उसकी मीनिंग को समझते हुए पूरे पैराग्राफ को समझना है। चलिए पूरे पैराग्राफ को समझने की कोशिश करते हैं। Many of us believe that small means insignificant. Many of us, ज़्यादातर हम में से लोग, believe that small, small यानी छोटा, मीन्स इनसिग्निफिकेंट। इनसिग्निफिकेंट का मतलब होता है तुच्छ या महत्वहीन, यानी ऐसा माना जाता है कि छोटे लोगों को महत्वहीन समझा जाता है। We believe that small actions and choices do not have much impact on our life. We believe, हम ऐसा विश्वास रखते हैं, that small actions, जो छोटे छोटे कार्य होते हैं, एंड चॉइसेस, जो अपने पास विकल्प होते हैं, do not have much impact. Impact का मतलब होता है प्रभाव, इफेक्ट, इसको इफेक्ट, एक इसका सिनोनिम भी आप ध्यान रखोगे, इफेक्ट ऑन our life, जो हमारे जीवन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट छोड़ते हैं। We think that it is only the big things, हम ऐसा सोचते हैं, that is the only the big things, जो बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं, the big actions, बड़े बड़े काम, एंड the big decisions, जो बड़े निर्णय लिए जाते हैं, that really count, कि सिर्फ वही काउंट होते हैं। But when you look at the life, जब हम जीवन की तरफ देखते हैं, ऑफ ऑल ग्रेट पीपल्स, जो बड़े लोग होते हैं, महान लोग होते हैं, उनके जीवन की तरफ देखते हैं, we will see that they build their character through small decision. उन्होंने अपना जीवन, उनका जो चरित्र है, कैरेक्टर यानी चरित्र होता है, थ्रू स्मॉल डिसीजन, छोटे छोटे निर्णयों के साथ, स्मॉल चॉइसेस, छोटे छोटे विकल्प के साथ, एंड स्मॉल एक्शंस, और जो छोटे छोटे कार्य होते हैं उनके द्वारा किया है। That they performed every day, performed यानी प्रदर्शित करना, ऐसा दिखाना, that they performed, ऐसा वे दिखाते थे, प्रदर्शित करते थे, एवरी डे यानी हर दिन। दे ट्रांसफॉर्म देयर लाइव्स, उन्होंने अपने जीवन को रूपांतरित किया, बदला, देयर लाइव्स इन जीवन, through a step by step, कदम दर कदम, मतलब एक एक कदम उठा करके उसने जीवन को रूपांतरित किया, अपने जीवन को बदला। अब डे बाय डे अप्रोच, दिन प्रतिदिन की मेहनत से, दिन प्रतिदिन का जो उनका दृष्टिकोण था, उस पहुंच से उन्होंने अपने जीवन को रूपांतरित किया, बदला है।
They nurtured and nurtured their good habits. Nurse का मतलब पालन करना एंड नर्सड यानी पोषण करना। उन्होंने अपने गुड हैबिट्स का मतलब अच्छी आदतों का पालन पोषण किया। And shipped away, shipped away का मतलब है हटा देना, टुकड़े कर देना। एट देयर बैड हैबिट्स, और अपने बुरी आदतों को उन्होंने दूर कर दिया। One step at a time, एक समय में एक कदम उठाकर, छोटे छोटे कदमों के साथ उन्होंने अपने बुरी आदतों को हटाया। It was their small day to day decision, ये जो उनके थे स्मॉल डे टू डे, छोटे छोटे दिन ब दिन के निर्णय थे, डिसीजन का मतलब है निर्णय। That added up to make a tremendous difference in long run. That added up, उन्होंने जोड़ा, to make a tremendous, tremendous का मतलब होता है भयानक, टेरिबल जिसे कहते हैं। Difference in the long run, लंबी लड़ाई के अंदर या लंबे जीवन के अंदर, लंबे समय के अंदर उन्होंने बदलाव लाया। इंडीड, वास्तव में, in matters of personal growth, in matter of personal, व्यक्तिगत ग्रोथ के मामले में, उनकी विकास के मामले में, एंड कैरेक्टर और उनके चरित्र बिल्डिंग में, चरित्र के निर्माण में, there is no such thing as an overnight success. उन्होंने ऐसा पाया कि there is a no such things, इस प्रकार की कोई वस्तु नहीं है एज एन ओवरनाइट सक्सेस, जो रातों रात सफलता दिला दे। ओवरनाइट सक्सेस का मतलब होता है रातों रात सफलता मिलना, मतलब एक रात में सफलता मिल जाना, ऐसा कतई पॉसिबल नहीं है। चलिए इस पैसे से आइए क्वेश्चनों की तरफ बढ़ते हैं। The main idea in this in the passage is that, इस पैसेज में मेन आइडिया कौन सा है? तो सीधी सी बात है, इसके अंदर जो मेन आइडिया जो है option number two, small action and decision are important is one's life. Second question इस पैसेज के अंदर से आया हुआ देखिए, what does the writer mean by saying shift away at their bad habits. Writer का क्या मानना है shift away at their bad habits, बुरी आदतों को दूर करना। इसके लिए देखिए शिफ्ट अवे का मतलब मैंने अभी आपको बताया, दूर कर लेना, हटा देना, टुकड़े टुकड़े कर देना। तो इसका ऑप्शन राइट होगा option number one, steadily. Steadily का मतलब होता है धीरे धीरे, gradually. Give up bad habits, बुरी आदतों को हटा देना। अगला क्वेश्चन है choose the type of the following sentence. आपके सामने एक सेंटेंस दिया, दिया गया है, मे यू बी हैप्पी, आप हमेशा खुश रहें। इस प्रकार के जो क्वेश्चंस होते हैं, इस प्रकार के जो सेंटेंस होते हैं, उन सेंटेंस को कहा जाता है ऑप्टेटिव सेंटेंस। तो इसका सही आंसर होगा option number two. Next question, choose the correctly spelled word from the given option that means a formal assurance that certain condition will be full, fulfilled. एक ऐसा शब्द जो एश्योरेंस देता है, अपने को सांत्वना देता है दैट सर्टेन कंडीशन को, शर्तों को पूरी करने के लिए, तो उस शब्द को अपन कहते हैं गारंटी। तो गारंटी की सही स्पेलिंग होगी G U A R A N T double E, तो गारंटी।
Next question, fill in the blanks with appropriate connectives from the given option. Options के अंदर जो कनेक्शन कंजक्शन दे रखे हैं उनमें से एक कंजक्शन कंजक्शन को अपने को टिक करना है। देखिए question, Helen had a smile on her face. Helen के चेहरे पर हमेशा स्माइल रहती थी। Blank space, she felt sad really, लेकिन वो क्या फील कर रही थी? सैड, मतलब उसके चेहरे पे मुस्कान तो थी लेकिन वो हमेशा कैसा फील करती थी? उदास फील कर रही थी। तो बिकॉज नहीं आ सकता क्योंकि क्योंकि वाला शब्द ये है नहीं। हाउएवर भी नहीं आ सकता, हाउएवर का मतलब होता है जैसे भी। अदरवाइज का मतलब अन्यथा होता है, ये भी नहीं आ सकता। और इस जगह अपने को सही ऑप्शन टिक करना पड़ेगा ऑप्शन नंबर फोर वेरेज। तो सही आंसर हो जाएगा वेरेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। चूज द करेक्ट सेंटेंस, इसमें से सही सेंटेंस को अपने को सेलेक्ट करना है। इस प्रकार के जो सेंटेंस कहलाते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कहलाते हैं। तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के अंत में आपको एक साइन मिलेगा, इस प्रकार का एक साइन। तो इस साइन को ध्यान रखते हुए और इस प्रकार का जो सेंटेंस होते हैं उसका नॉर्मली या ज़्यादातर कॉमन रूप से अपन माने तो इसका एंड जो होता है क्वेश्चन वर्ड से होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। चलिए आगे बढ़ते हैं। The word opposite meaning to embolden is. Embolden का विलोम शब्द क्या होगा? तो सबसे पहले इन सभी शब्दों को अपन ध्यानपूर्वक समझते हैं। एम्बोल्डन, एम्बोल्डन का मतलब होता है प्रोत्साहित करना, इनकरेज करना। इसका अपने को अपोजिट वर्ड ढूंढना है फ्राइटन। फ्राइटन का मतलब होता है डरा हुआ या डराना। लूजन, लूजन का मतलब होता है ढीला, जिसे अपन कहते हैं बिल्कुल लूज, ढीला। ड्रंकन, ड्रंकन का मतलब होता है शराबी, जो व्यक्ति लिकर का सेवन करते हैं वो कराते हैं ड्रंकन। और ऑप्शन नंबर फोर है टाइटन। टाइटन का मतलब होता है कसना या दबाना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपने पास में, देखिए फ्राइटन, लूजन, ड्रंकन और टाइटन। जो इम्बोल्डन का सही आंसर होगा फ्राइटन। आगे बढ़ते हैं। Choose the one word substitution for the given expression. आपके सामने एक लाइन रखी दे रखी है, उसमें से वन वर्ड का अपने को सेलेक्ट करना है। One who is not sure about God's existence, वह व्यक्ति जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास न करता हो, उसे अपने को हिंदी में बोलते हैं आस्तिक। देखिए आर्सनिस्ट, आर्सनिस्ट का मतलब होता है आग लगाने वाला। वन हु जो, one who person that put off fire. Second option है अथिस्ट। अथिस्ट का मतलब होता है नास्तिक, जो भगवान में विश्वास नहीं रखता हो। एग्नोस्टिक, एग्नोस्टिक का मतलब होता है अज्ञेयवादी, जिस जो ना तो विश्वास करता है ना ही अविश्वास रखता है, जिसे कहते हैं अज्ञेयवादी, एग्नोस्टिक। अपोस्टेट का मतलब होता है धर्म भ्रष्ट, जिसने धर्म को त्याग दिया हो, जो धर्म रहित हो जो व्यक्ति, उसे बोला जाता है अपोस्टेट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Choose the word from the given option which is opposite in meaning to the word manifested. इसमें भी आपको अपोजिट वर्ड का सेलेक्ट करना है। मैनिफेस्टेड, मैनिफेस्टेड का मतलब होता है प्रकट करना, किसी के सामने रखना, जिसको एक और वर्ड बोला जाता है एक्सप्रेस। एक्सप्रेस का मतलब होता है जताना। देखिए ऑप्शन को देखते हैं। डिस्प्लेड, डिस्प्लेड का मतलब होता है प्रदर्शन करना। रिवील्ड, रिवील्ड का मतलब होता है किसी की मामले को उजागर करना, प्रकट करना, ये भी बोल सकते हैं। मार्क्ड, मार्क्ड का मतलब आप सभी जानते होंगे, चिन्हित करना। कॉन्सिल्ड, कॉन्सिल्ड का मतलब होता है छिपाना या हाइड करना। तो इसका अपोजिट वर्ड क्या, मैनिफेस्टेड का मतलब होता है प्रकट करना, और इसका अपोजिट वर्ड हो जाएगा कॉन्सील्ड। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकसठ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in the blanks with appropriate article. इसमें आर्टिकल का प्रयोग करना है आपको। We received blank space S O S from the mountaineers team. S O S, S O S एक प्रकार की टर्म, टर्म होती है जो मुसीबत का मतलब कोई भी व्यक्ति किसी भी परेशानी में है उसका इशारा करने के लिए इस, इस टर्म का यूज किया जाता है। ये एक इंटरनेशनल कोड है जो शिप्स होते हैं, समुद्र के अंदर जो शिप्स चलते हैं उनके लिए इस टर्म यूज की जाती है। तो S O S, S O S का मतलब एस ए से स्टार्ट हो रहा है, तो इसका ऑप्शन सही आर्टिकल इसमें आएगा एन। तो we received an S O S from the mountaineers team. चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, choose the erroneous part of the given sentence. Despite of continuing pain she worked at her temporary summer job most of the week. तो देखिए दोस्तों, इसके अंदर सीधा सीधा पहले ही पहले ही पार्ट के अंदर इसके अंदर एरर है। तो डिस्पाइट ऑफ नहीं होता, डिस्पाइट होता है। यदि इसके स्थान पर इन स्पाइट ऑफ होता तो ऑफ लगता, अदरवाइज अपने को क्या यूज करना होता है, डिस्पाइट। तो पहले ही पार्ट के अंदर इसके एरर है। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, choose the erroneous part of the given sentence. Next भी क्वेश्चन सेम टाइप का। The college library is not only equipped with very good books but also with the latest journals. College की जो लाइब्रेरी है not only equipped with, equipped का मतलब होता है सजाना या संवारना, सजना या किसी चीज़ को उसे सजाया गया है, मतलब सारी की सारी चीज़ें वहाँ पे फुलफिल हो। वेरी गुड बुक्स, बहुत अच्छी पुस्तकें, also with the latest journals, और नई नई पत्रिकाएँ भी वहाँ पे है। तो मेरे नॉलेज के अनुसार इस क्वेश्चन के अंदर कोई भी किसी भी प्रकार का एरर नहीं है। चलिए आगे बढ़ें। Next question, fill in the blanks with proper tense और correct form of the verb. Tense की प्रॉपर वर्ब का प्रयोग करना है। देखिए, when I visited him in Mumbai he blank space there for five years. I visited, देखिए पहले पार्ट के अंदर इसके अंदर है पास्ट सिंपल टेंस।
और एक तरफ पास्ट सिंपल टेंस होता है तो दूसरी तरफ भी आपको पास्ट टेंस का ही प्रयोग करना होता है। तो पहला ऑप्शन इसमें नहीं आ पाएगा क्योंकि प्रेजेंट टेंस है, और ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस ये भी नहीं आ सकता, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस ये भी नहीं आ सकता। तो इसके अंदर option number four right answer होगा। एक सौ सड़सठ का सही आंसर होगा फोर। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following sentence is grammatically correct. इसके अंदर ग्रामर की दृष्टि से कौन सा सेंटेंस है जो करेक्ट है इसके बारे में अध्ययन करते हैं। देखिए, I have gone to Delhi yesterday. देखिए यस्टरडे जो शब्द होता है किसी भी यस्टरडे, that year या किसी भी गो, ये शब्द जो यूज होते हैं पास्ट सिंपल टेंस में आते हैं। तो हैव गॉन में इसमें नहीं आ सकता, हैज़ गॉन ये भी नहीं आ सकता, तो इसका तीन option number three right answer होगा। I went to Delhi yesterday, past simple tense का ये सेंटेंस है। चलिए आगे बढ़ें। Fill in the blanks with appropriate preposition. Preposition भरना है इसके अंदर। This is an conformity, confirm हो, ये कंफर्म है। The rules laid down by the corporation, ये ऐसा निश्चित किया गया है कि जो रूल्स है जो कॉरपोरेशन के द्वारा फॉलो किए जाएंगे। तो इसके अंदर आ जाएगा कन्फर्म, कन्फर्मिटी जो वर्ड होता है उसके साथ में आपको यूज करना पड़ेगा विथ, तो इसका सही आंसर हो जाएगा विथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Choose the word which is spelled incorrectly. Incorrectly जो इसके अंदर स्पेलिंग का एरर है उसको छांटना है। वारंट बिल्कुल सही आंसर है। डिसेंट, डिसेंट का मतलब है भूतपूर्व, वो भी बिल्कुल सही आंसर है। रिलेंटलेस ये भी सही आंसर है। और इसमें मिस स्पेल्ड वर्ड है प्रोनाउंसिएशन। प्रोनाउंसिएशन के अंदर एन यू एन आता है, यहाँ पे ओ आया हुआ है जो यहाँ पे एक मिस्टेक कर रखी है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन प्रोनाउंसिएशन। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Change the direct narration to indirect narration. Direct indirect topic से ये क्वेश्चन दिया गया है। The teacher said to the boy but have you done your homework. Teacher ने बच्चे से पूछा क्या आपने अपना होमवर्क कर लिया है। तो देखिए the teacher asked the boy if he had done his homework, बिल्कुल हो सकता है हैव को अगले टेंस में ले जाएंगे तो हैव का हैड हो जाएगा और सेड टू का हो जाएगा आस्क्ड या टू हट जाएगा। The teacher asked the boy if he had done his homework, ये हो सकता है। Option number two, the teacher told the boy if he had done his homework. Told, told नहीं हो सकता, बताया नहीं, इसने इंक्वायरी की है, पूछा गया है। Option number three, the teacher inquired the boy if he had done his homework, ये क्वेश्चन इसका भी आंसर ये हो सकता है। Question answer number option number four, the teacher asked the boy if he have done his homework. Teacher ने बच्चे से पूछा क्या आपने अपना होमवर्क कर लिया है। तो इसके अंदर option number four right answer होगा क्योंकि टीचर यहाँ पे इंक्वायरी कर रहा है और उनसे पूछ रहा है। तो option number three is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। Fill in the blanks with appropriate word. Proper word का इसमें प्रयोग करना है आपको। It was blank space cold outside when we got up from bed in the morning.
टाटरिंग, टाटरिंग का मतलब होता है ढीला ढाला या जिसे ढुलमुल कहते हैं। टेरिबल, टेरिबल का मतलब होता है भयानक, जो डरावना जो हो। ट्रेम्बलिंग, ट्रेम्बलिंग का मतलब होता है कांपना, डगमगाना, इस प्रकार का होगा। और बाइटिंग का मतलब होता है काटने वाली, कड़कड़ाने वाली। तो यहाँ पे सही आंसर होगा बाइटिंग, क्योंकि बाइटिंग कोल्ड होता है, ना कि ट्रेम्बलिंग कोल्ड। कांपती हुई सर्दी नहीं होती, कंपकंपाती सर्दी होती है। चलिए next question, fill in the blank with proper tense और correct form of the verb. इसमें भी टेंस का प्रयोग करते हुए प्रॉपर वर्ब का प्रयोग करना है। The advancement in medical science to be boon for all of us. तो देखिए advancement in medical science simple सी बात है, प्रेजेंट टेंस का एक क्वेश्चन आपके सामने सेंटेंस दिया गया है। ऑप्शन नंबर इसके अंदर सही हो जाएगा have. Advancements plural वाले, प्लूरल नाउन है आपके सामने, तो इसमें आपके सही आंसर हो जाएगा वन। चलिए दोस्तों, ये था आपके सामने 2019 के टेस्ट जो BSTC का पेपर हुआ था उसका सॉल्यूशन। सॉल्यूशन किस प्रकार का लगा, इसके लिए आपके अपने अमूल्य सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।